Hey guys, welcome to gyan4media and I am Kritika. Friends, UGC NET aspirants का इंतज़ार फाइनली ख़त्म हो चुका है क्योंकि यूजीसी नेट एनटीए ने आंसर की रिलीज़ कर दी है और ये नोटिफिकेशन बहुत ही लेटेस्ट है। वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर करिएगा उन सभी आपके दोस्तों में जिन्होंने कि इस साल यूजीसी नेट का एग्ज़ाम दिया है, जो कि एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं, जो कि चौबीस सितंबर से इस साल शुरू हुआ था, यानी which started from twenty fourth of September this year. तो जल्दी से देख लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या लिखा है और आपको क्या करना है आगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे ये एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो कि एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है इस तरह के बड़े लेवल के एग्ज़ाम्स, उनका ये नोटिफिकेशन है, पब्लिक नोटिस है पाँच अक्टूबर का, सॉरी पाँच नवंबर का, और display of questions, marked responses and provisional answer key of UGC NET June 2020 यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन में है। इसका मतलब ये हुआ कि आपने जो रिस्पॉन्सेज अपने रिकॉर्ड किए थे ओएमआर शीट में, वो रिस्पॉन्सेज डिस्प्ले हो गए हैं, क्वेश्चंस डिस्प्ले हो गए हैं और उसके साथ ही प्रोविजनल आंसर की भी यूजीसी नेट ने आपको यहाँ पे एनटीए ने दे दी है। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है the UGC NET 2020 has commenced from twenty fourth of September and will last till thirteenth of November. लेकिन टाइम तो बचा है, अभी एग्जाम्स कुछ और कंडक्ट होने हैं, लेकिन 55 नेट सब्जेक्ट्स जो कि काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स थे, ट्वेंटी फोर्थ सितंबर और सेवनटीन्थ अक्टूबर के बीच जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट हुए हैं उसके answer keys, provisional answer keys, recorded responses और क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्प्ले हो गए हैं। आपको करना ये है that you have to visit the website ugcnet.nta.nic.in। वहाँ पे you can click on the tab. मैं आपको भी आगे बताऊंगी कि आप कैसे देख सकते हैं अपने रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज और प्रोविजनल आंसर की को। यहाँ पे साफ साफ ये भी लिखा है that candidates may also challenge the answer keys online at the above mentioned website, giving details of their observations with supporting evidence if any. अगर आपको लग रहा है कि कोई आंसर वहाँ पे करेक्ट नहीं दिया हुआ है लेकिन उसका आंसर ये होना चाहिए आपके हिसाब से, तो you can also challenge that answer. इसको हम कहते हैं challenging the answer key. So you can do that also and you have to pay one thousand per answer challenged. अगर आप, इसका मतलब है अगर आप दो आंसर्स चैलेंज कर रहे हैं तो you have to pay two thousand rupees as a processing fee, and the fees will be refunded if the challenge is found to be correct upon verification by experts, and uh, the payment can be made online. आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं इसका डेबिट कार्ड के थ्रू या क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू।
लेकिन no challenge will be considered without receipt of processing fee. और this facility will be available from fifth, यानी कि आ, कल से ये शुरू हो गया है नौ बजे रात के, आ, आप नौ बजे से लेकर के सात तारीख सात नवंबर रात के नौ बजे तक आप आंसर की इसको व्यू कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। The payment of the processing fee may be made through debit, credit, net banking up to 11 p.m. on 7th of November, and uh, the candidates are advised to take a note of this facility and act accordingly. ये एक नोटिफिकेशन है। कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, अ, जिनके की आंसर कीज़ आई हैं वो यहाँ पे आपको मेंशन्ड है। उसमें मास कम्युनिकेशन भी एक सब्जेक्ट है, मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म। इसके अलावा Nepali, Odia, human rights and duties, philosophy, etcetera etcetera. That list you can see here. आप देख सकते हैं उस लिस्ट को। Law, physical education, English, history, काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स हैं इसमें, 55 सब्जेक्ट्स ऊपर मेंशन थे। और आपको आंसर कीज़ देखने के लिए, to challenge the answer key, you have to go to the NTA website U G C N T A dot N I C dot in. वहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, एक सिक्योरिटी पिन वहाँ पे मांगा जाएगा, वो आपको डिस्प्ले, अ, जो हो रहा होगा that you have to submit, and then you have to click on the view question paper for marked responses, and to view or challenge the answer keys you have to click on click to view or challenge the answer key. Then you will see the, uh, question IDs in a sequential manner. Then you have to correct the, uh, choose the correct option, and then बाकी पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको दे रखा है कि आपको किस तरह से आप अपने आंसर की को चैलेंज करना है। So friends, now on your screen you can see that I have opened the website, uh, जिसका नाम था U G C net, U G C, uh, net dot N T A dot N I C dot in. यहाँ पे ओपन कर रखी है। जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो here you will see a tab which is the first tab और उसमें लिखा है व्यू क्वेश्चन पेपर और answer key challenge. So you can click on this tab, then you have to put your application number, your date of birth and the security pin, and जो प्रोसीजर अभी पहले समझाया है that will follow. इसके साथ ही जो, uh, स्टूडेंट्स जिनके एग्जाम अभी रह गए हैं, they can download their admit cards for UGC NET that will be conducted on the um, 11th, 12th and 13th of November. They can download their admit cards from here. And, uh, जिनको कि अपने क्वेश्चन पेपर और आंसर की चैलेंज करनी है उनका मैंने पहले ही बता दिया how you have to do that. So you can visit the, this website. On your screen you can see you have to fill in your application form, uh, application number, your date of birth, your security pin, then you have to sign in and check your answer key and question paper. So, uh, immediately you can go and check uh, whether your, uh, responses are correct or not. If you want to challenge, you can also challenge the answer key till 7th of November. So please, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए। Do subscribe to gyan4media for more updates related to UGC NET exam or any other exam, and also, uh, we will be soon starting up with the classes of UGC NET for the next cycle. So please to keep yourself tuned in to gyan4media and do share this video among your friends, those who have appeared for this exam. This will definitely going to benefit them. You can also follow us on our Facebook page at gyan4media. We are also on Instagram now, uh, with the name gyan4media underscore Kritika, so you can, uh, follow us there also. And if you have any queries, अगर आपकी कोई queries हैं, doubt हैं, so you can write to us at gyan4media@gmail.com.